सोलन जिला में जब भी आजमान से पानी बरसता है तो शहर में पानी की कमी पड़ जाती है जिसका सबसे वड़ा कारण है उठाओ पेजल योजनाओं में गादाना यह समस्या आज की नहीं है बलकि वर्षों से चली आ रही है भाजपा और कॉंग्रिस इस उठाओ पेजल योजना का श्रय तो खुब लेते हैं लेकिन नदी में आने वाली गाद की समस्या की और किसी भी राजनेतिक डल ने आज तक ध्यान नहीं दिया जिसकारण यह योजना बरसाथ के समय में हाफ चाती है सोलनवासियों को तीसरे दिन मिलने वाला पानी चौथे या पांचवे दिन मिलता है जिसका कारण बहुत सी असुवी धाएं जिलावासियों को उठानी पड़ती है लेकिन अब यह गात की समस्या 2022 में खत्म होने वाली है क्यूंकि आई पी पानी पीने को मिलेका यह जानकारी आई पी एच विभाग के अधिशासी अभ्यंता रविकांत शर्मा ने मीडिया को दी है रविकांत शर्मा ने जानकारी देते हुए बताया कि बरसाथ के समय में गिरी और अश्वने घड में स्थापित पेजल योशनाओं में गात की समस दो परकुलेशन कोई भी बनाई गए हैं नदी में गाद आने पर इन कोई से 45 लात लीटर पानी लिया जा रहा है उन्होंने बताये कि साणे साथ MLD का वाटर ट्रीटमेंट प्लांट भी वहां बनाय जा रहा है इस योजना पर 16 करोड रुपे खर्च के जा रही हैं इस यो पानी की कमी नहीं होगी प्राप्त कर लीगे थे और इस पर अब काम शुरू है नई स्कीम पर उसके लिए एक अलग से साथ MLD का वाटर ट्रीटमेंट प्लांक बन रहा है गोड़ा में और जिसमें की खासकर से स्पेशली स्कोप लिया गया है सिल्ट को कम करने के लिए डी सिल्टिंग चैंबर्स ड तो इसमें ने स्केसार उसमें ट्यूब सेर्टर्स लगेंगे जिससे की वह जो सील्ट है वह ज्यादा साथ से ज्यादा से लिए सेस्टल होगी और पानी का जो क्लीन पानी ठीक सा पानी आगे निकलेगा तो दी बाकिया हमारे फिल्ट्रेशन वेरे में जाएगा तो एक क्लीयर होके पानी बाहर आजएगा वह अच्छा इसी के साथ और एक हमने परकुलेशन वेल्ज दो बनाए गये हैं जिस पर एक का तो काम पूरा होई चुका जिस सिल्ट उस पर जो जब भी सिल्ट की समसे रहती है तो सिल्ट तो उपर उपर रहती तो यह जो आपकी वह क्यों कि ग्राउंड वाटर है वो वह बहुत साफ हमको मिलता है वह बिल्कुल हमने उस पर हमने वह टैप करना शुरू भी कर दिया है और वह अल्मोस्ट कोई से 30-35 लाख लीटर पानी तो हम अभी भी उसे ले रहे हैं 40-45 लाख टोटल हम पानी उसको टैप कर सकते हैं परकुलेशन वेल से और परकुलेशन वेल की जूरूत हमें ज्यादा पड़ेगी इन दिनों में बरसात के दिनों में ही या जब भी ज्यादा बारिश होती है जब भी सि पानी अन्य दिनों में मिल जाता को इसके लिए कोई 16 क्रोट का प्राधान किया गया है इसके लिए और यह अल्मोस्ट यह इस पर कोई 65 परसेंट का काम इस पर हो चुका है और यह लेटेस्ट बाई मार्च 2022 हम इसको पूरतिया कंप्लीट कर देंगे और स्कीम का एक नया ज देप टेम्स टीवी के लिए सुनन बेरो के रिपोर्ट